दिसंबर उन्नीस सौ बानवे में Suzanne Capper को इंग्लैंड के ग्रेटर मैनचेस्टर में सात दिनों तक एक से एक भयानक यातनाएँ दी गईं और फिर बाद में उसे ज़िंदा जला दिया गया। आखिर कौन थे ये लोग जिन्होंने इस दर्दनाक भयानक घटना को अंजाम दिया और क्यों, ये सब हम सभी जानेंगे। लेकिन इससे पहले मैं आपको बता दूँ, मेरा नाम है उदित और आप देख रहे हैं Mysterious File का एक बहुत ही धमाकेदार एपिसोड। Suzanne Jane Capper का जन्म सितंबर 1976 को मैनचेस्टर, इंग्लैंड में हुआ था, जिसके पिता उसके जन्म से पहले ही घर से बाहर निकल गए। Suzanne और उसकी बहन मिशेल ने कभी भी अपने बायोलॉजिकल पिता को नहीं देखा था, जिसके बाद उसकी मां एलिजाबेथ ने जॉन Capper नाम के एक व्यक्ति से दोबारा से शादी कर ली। हालाँकि 1990 में जब Suzanne 14 साल की थी, तब उसकी मां एलिजाबेथ और उसके सौतेले पिता जॉन Capper के बीच तलाक हो गया और अब ये लोग अलग-अलग रहने लगे और इस परिवार का यूँ अलग होना इनकी बेटी के लिए आगे चलकर काफ़ी दर्दनाक साबित हुआ। अपने माता-पिता के तलाक के बाद Suzanne और उसकी बहन ने अपने सौतेले पिता के साथ रहना मंजूर किया और अब ये लोग साथ में रहने लगे। वैसे इनकी माँ का घर भी इनके घर से दो तीन गलियाँ छोड़कर ही था। Suzanne एक भोली भाली लड़की थी जो अपने माता-पिता के अलग हो जाने और दोस्तों के छूट जाने के बाद अपने आप को काफ़ी अकेला महसूस कर रही थी। Suzanne को अपनी ज़िंदगी में अपनी माँ का बहुत कम प्यार मिला, इसलिए वो प्यार और अटेंशन की काफ़ी भूखी थी और इसीलिए वो अपने आसपास के लोगों से दोस्ती करना चाहती थी, क्योंकि वो अपने आप को काफ़ी अकेला महसूस कर रही थी। जिस टाइम Suzanne अपने पिता के साथ रहती थी, जब वो 16 साल की थी, तब अपने घर के पास रहने वाली एक 26 साल की लड़की जिसका नाम जिन पावेल था, उसे अपना दोस्त बना लिया। और इस दोस्ती के बाद Suzanne जल्दी जिन और उसके तीन बच्चों के साथ उसके घर पे रहने लगी। और जब Suzanne के पिता को पता चला कि उनकी बेटी पड़ोस में रहने वाली जिन के घर पे ज़्यादातर रहती है, तो उन्होंने इस बात के लिए उसे मना नहीं किया, क्योंकि वो इस बात से खुश थे कि उनकी बेटी कम से कम खुश तो है। जीन के इस घर पे उसके साथ उसके तीन बच्चे, जिनकी देखभाल अब Suzanne ही फ्री में कर रही थी। इसके अलावा जीन के इस घर पे क्लिफर्ड नाम का एक लड़का भी रहा करता था। जीन के इस घर पे वो सभी काम होते थे जो कानून की नज़र में गैर कानूनी है, जैसे कि चोरी का सामान लाकर रखना और उसे बाद में बेचना, और इसके साथ ड्रग्स का कारोबार और नशा करना भी शामिल था। जीन के इस घर पे Suzanne, क्लिफर्ड, जीन और उसके तीन बच्चों के अलावा जेफरी नाम का एक 26 साल का लड़का भी रहा करता था, जिसका एक पुराना क्रिमिनल रिकॉर्ड था, जो चोरी का सामान इस घर पे लाता और बाद में बेच देता।
जेफरी इस घर में रात भर नशा करता और सुबह होते ही चला जाता। इसके अलावा इस घर में जीन का एक्स हस्बैंड ग्लीन भी रहा करता था, जिसका जीन के साथ अभी भी रिलेशन था। और इनके अलावा इस घर में एंटोनी नाम का एक लड़का भी रहा करता था और इन्हीं सबको Suzanne अपना दोस्त मानकर इनके साथ रहा करती थी। समय के साथ Suzanne जिन और उसके दोस्तों के साथ काफी मिलजुल कर रहने लगी और इन सबको अपना सच्चा दोस्त मानने लगी। इस घर में हो रहे गैर कानूनी कामों को सुनकर जल्दी ये घर आसपास बदनाम होने लगा, बल्कि आसपास के लोग भी इस घर से दूरी बनाने लगे। और इस घर के बारे में उड़ी उड़ी बातों को Suzanne के पिता ने सुना। इसके बाद उन्होंने Suzanne को बुलाया और उन्होंने समझाया, देखो तुम अभी बहुत छोटी हो और मैंने सुना है कि इस घर में गैर कानूनी काम होते हैं, इसलिए तुम यहाँ से दूर रहो, ये तुम्हारे लिए अच्छा होगा। लेकिन Suzanne ने इसके लिए मना कर दिया और वो वापस वहीं पे रहने लगी। Suzanne इस घर के लोगों के इतने ज़्यादा बस में आ चुकी थी कि वो अक्सर अपने पिता के घर जाकर स्कूल के नाम से उनसे पैसे लेती और वो पैसे लाकर जीन को दे देती ताकि ये लोग उसे यहाँ रहने दें, जबकि Suzanne इस घर में एक नौकर की तरह काम करती थी। लेकिन इसके बाद भी अब तक सब कुछ सही चल रहा था, जब तक कि इस घर में बर्नाडेट नाम की ये महिला नहीं आई। ये एक 24 साल की महिला थी जिसका घर भी यहीं पास में ही था, जहां वो अपने तीन बच्चे और 70 साल के एक बॉयफ्रेंड के साथ रहा करती थी, क्योंकि इसका इसके पति से तलाक हो चुका था। और इसके बाद जल्दी जिन और बर्नाडेट दोस्त बन गए और अब इस घर में Suzanne, जिन, बर्नाडेट और बाकी लोगों के अलावा छह बच्चे भी शामिल हो गए। और अब ये घर पहले से भी ज़्यादा तंग और गंदा रहने लगा। बर्नाडेट के आने के बाद अब इस घर में सब कुछ बदलने वाला था, क्योंकि वो चाहती थी कि वो जहां भी रहे लोग उसकी बात माने और जो वो कहे वो ही हो, क्योंकि जिन और बर्नाडेट दोनों मिलकर घर के बाहर ड्रग्स का कारोबार कर रहे थे। और अब हालात और भी ज़्यादा बदतर होते गए, क्योंकि अब गंदे लोग और भी ज़्यादा इस घर में आने जाने लगे। इस बीच दिन आया नवंबर उन्नीस सौ बानवे का। तब तक Suzanne भी इस घर में रहते रहते ऊब चुकी थी, तो उसने सोचा कि क्यों ना वो कुछ टाइम अपने परिवार के साथ बिताए, इसलिए वो सीधी अपनी माँ के घर गई। और जब उसने अपनी माँ के घर का गेट खटखटाया तो उसकी माँ ने गेट खोला, लेकिन उसे देखकर उसकी माँ ने उसे अंदर आने से मना कर दिया। तब Suzanne ने अपनी माँ से विनती की कि वो थकी हुई है, इसलिए आज रात के लिए उसे यहाँ रुकने दें, लेकिन उसकी माँ ने उसे ठुकरा दिया और कहा कि उसके नए बॉयफ्रेंड को ये पसंद नहीं आएगा।
इसलिए तुम यहाँ से चली जाओ। एक रिपोर्ट के मुताबिक Suzanne की बहन ने कहा कि अगर उसकी माँ उस रात उसे रोक लेती तो आज वो जिंदा होती। अपनी माँ से ठुकराए जाने के बाद Suzanne अपने पिता के घर गई, लेकिन वहाँ कुछ घंटे रहने के बाद Suzanne वापस जिन के घर पे आ गई। और इसी बीच एक नवंबर की शाम जब जिन और Suzanne एक मार्केट में घूमने के लिए गए हुए थे, तभी वहाँ Suzanne को एक आदमी घूमते हुए दिखाई दिया, जिस पर Suzanne ने जिन से कहा कि क्यों ना तुम इससे सेटिंग कर लो और इसे भी अपने घर पे ले आओ। और फिर इसी बात को लेकर जिन Suzanne पर काफी गुस्सा हो गई और जैसे ही जिन Suzanne के साथ घर पे वापस आई, उसने इस बात की सजा देने के लिए Suzanne को चार दिन तक एक बाथरूम में बंद कर दिया। और जब चार दिन बाद Suzanne बाथरूम से बाहर निकली तो वहां मौजूद लोगों ने उसे किसी न किसी बात पर पीटना शुरू कर दिया। यहाँ तक कि इस घर में रहने वाले एंटोनी नाम के लड़के ने Suzanne का फायदा उठाने तक की कोशिश की, क्योंकि इस घर में रहने वाले सदस्य कभी भी किसी के साथ रिलेशन बना लेते थे। और इन्हीं सब चीजों से परेशान होकर Suzanne तीन दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को यहाँ से निकलकर अपने पिता के घर रहने लगी। लेकिन इस ग्रुप को Suzanne को इस घर में वापस लाने में ज्यादा समय नहीं लगा और सात दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को ये लोग Suzanne को अपने घर वापस लाने के लिए उसके पिता के घर चले गए और Suzanne को अपने साथ वापस चलने के लिए मनाने लगे और कहा कि तुम हमारे साथ वापस चलो, अब हम कभी भी तुम्हारे साथ ऐसा नहीं करेंगे। और फिर इसके बाद क्या था, भोली भाली Suzanne उनकी बातों में आ गई और वापस उसी घर में चली गई। और जैसे ही Suzanne उस घर में पहुंची, सभी लोग उस पर टूट पड़े और उसे पकड़ लिया, क्योंकि अब ये लोग Suzanne को यहाँ से जाने की सजा देना चाहते थे। इसके बाद ग्लीन और बाकी लोग रेजर लेकर आए और Suzanne को गंजा कर दिया। यहाँ तक कि Suzanne की भौएं और उसके शरीर पर मौजूद सभी बालों को उड़ा दिया और इसके बाद उसे अपने बालों को साफ करने और उन्हें बाहर फेंकने के लिए मजबूर किया। और ये सब करने के बाद उन लोगों ने उसके मुंह को एक प्लास्टिक की थैली से बांध दिया, जिससे उसका दम घुटने लगा और उसे पूरे घर में घुमाया। और बाद में Suzanne बेहोश होकर जमीन पर गिर गई। जमीन पर गिरते ही जिन और बर्नाडेट ने उसे लात मारना शुरू कर दिया और घर के बाकी लोग उसे घर में मौजूद हर चीज से पीटने लगे, जैसे कि कोई बेल्ट, कोई झाड़ू, तो कोई घर के बर्तनों से ही उसे पीटने लगा। उसे इतनी बुरी तरह पीटा गया कि उसके हाथ का एक बाजू टूट कर लटक गया। और ये सब करने के बाद उन्होंने Suzanne को एक अलमारी में बंद कर दिया, जहां वो सारी रात रोती रही। Suzanne के चिल्लाने और रोने की आवाज़ को सुनकर जिन और बर्नाडेट ने सोचा कि उसकी इन आवाज़ों को सुनकर बच्चे परेशान हो रहे हैं, इसलिए ये लोग Suzanne को वहाँ से निकालकर बर्नाडेट के घर पे ले गए और फिर अगली सुबह Suzanne को एक खुले बोर्ड वाले स्प्रिंग के गद्दे से रस्सी, बिजली के तार, बेल्ट और एक चैन के साथ एक बिस्तर के फ्रेम से बाँध दिया और Suzanne की चीखों को दबाने के लिए उसके मुँह में मोजे भर दिए ताकि उसकी चीख बाहर ना जा पाए। और इसके बाद इन लोगों ने उसे बुरी तरह पीटना शुरू कर दिया। बल्कि इनके साथ मौजूद बर्नाडेट Suzanne को पीटते हुए खुद को चकी बोले जा रही थी, जो हॉलीवुड मूवी का एक करेक्टर है। Suzanne के साथ ये सब हो ही रहा था कि तभी वहाँ क्लिफर्ड, एंथोनी और जेफरी उन्हें ढूंढते हुए वहाँ पहुँच गए और फिर ये भी मजे लेने के लिए इन सब में शामिल हो गए। इन लोगों ने ये टॉर्चर तकरीबन पाँच दिनों तक किया, जहाँ इन्होंने Suzanne को कई बार उसकी नसों में पानी भरे इंजेक्शन लगाए, लेकिन इन सब के बाद भी इनकी यातनाओं का अंत नहीं हुआ। बल्कि इसके बाद इन्होंने जहां-जहां Suzanne के बाल नहीं थे वहां-वहां सिगरेट से उसे जलाया और काले निशान बनाए। इन लोगों ने उसके सिर, भौएं, यहाँ तक कि प्राइवेट पार्ट तक को नहीं छोड़ा। Suzanne इस बिस्तर पे कई दिनों से अपने ही मल मूत्र में लेटी हुई थी, इसलिए ये लोग उसे उठाकर उसे नहलाने के लिए ले गए, लेकिन उन्होंने उसे पानी के बजाय फिनाइल से भरे एक टब में डाल दिया। बल्कि इसके बाद उन्होंने एक ब्रश को उठाया और उसके शरीर को रगड़ने लगे ताकि ये फिनाइल उसके घावों के अंदर चला जाए। आप सोच भी नहीं सकते कि उस वक्त Suzanne कितने दर्द से गुजर रही होगी। इस बीच एक दिन बर्नाडेट के पड़ोस में रहने वाले डेविड नाम के एक लड़के ने बर्नाडेट के घर से कुछ आवाजें सुनी, जिन्हें देखने के लिए वो बर्नाडेट के घर पे पहुँचा, जहाँ उसने Suzanne को इस भयानक हालत में देखा जिसके पास जेफरी और बाकी लोग खड़े थे। और जब Suzanne ने उसे खुद को बचाने के लिए कहा तो उसने मना कर दिया और वहां से चला गया ताकि ये लोग उसका भी यही हाल ना कर दें। और जब Suzanne के लापता होने की सूचना हर जगह फैली तो इन लोगों ने सोचा कि अब इससे छुटकारा पाने का समय आ गया है। लेकिन इससे पहले इन लोगों ने ये फैसला किया कि हमें इसे मारने से पहले इसकी सारी पहचान मिटानी होगी। इसके लिए इन लोगों ने सबसे पहले पिलास उठाया और पिलास से Suzanne के सारे दांत खींचकर बाहर निकाल दिए। ये सब Suzanne के लिए काफी दर्दनाक था। और फिर 14 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को ये लोग Suzanne को एक चोरी की गाड़ी में डालकर एक जंगली इलाके में ले गए, जहां पहुंचकर इन लोगों ने उसे कांटेदार झाड़ियों में ढकेल दिया। इसके बाद जिन गाड़ी से पेट्रोल लेकर आई और Suzanne पर छिड़क दिया। पेट्रोल छिड़कने के बाद बर्नाडेट ने माचिस निकाली और एक दो बार कोशिश के बाद बर्नाडेट ने Suzanne में आग लगा दी। आग लगने के बाद Suzanne इधर उधर भागने लगी, लेकिन वहां उसकी सुनने वाला कोई नहीं था। इसके बाद ये लोग बर्न बेबी बर्न बेबी गाते हुए वहां से चले गए और घर जाकर बियर पीकर आराम से सो गए, क्योंकि इन्हें लग रहा था कि अब तो बड़े ही आराम से Suzanne मर जाएगी, जिसकी पहचान अब कोई भी नहीं कर पाएगा। लेकिन इतनी यातनाओं के बाद भी Suzanne अभी भी जिंदा थी।
जो अपनी आखिरी ताकत के साथ किसी तरह सड़क के किनारे पहुंच गई, जहां से गाड़ी से गुजर रहे एक व्यक्ति ने उसे देख लिया। जब उस व्यक्ति ने Suzanne को देखा तो उसकी हालत काफी खराब थी, जिसकी खाल उसके शरीर से लटक रही थी। इसके बाद उसे अस्पताल ले जाया गया, जहां कोमा में जाने और मरने से पहले उसने पुलिस को सब कुछ बताया कि वो कौन है और किस किस ने उसके साथ ये सब किया। और जब Suzanne के माता पिता को बुलाया गया तो वो अपनी बेटी को पहचान नहीं पाए, क्योंकि उसकी हालत काफ़ी ख़राब थी। और फिर इसके बाद पुलिस शाम को उन लोगों के घर पे पहुंची और घर पे मौजूद सभी लोगों को पकड़कर अपने साथ ले आई, जहां इन्हें लाने के बाद इनकी कुटाई की गई, जिसमें इनके ग्रुप में मौजूद एंथोनी नाम का लड़का टूट गया और उसने पुलिस को सब कुछ बता दिया कि उन्होंने किस तरह Suzanne का ये हाल किया। जिस रात Suzanne को हॉस्पिटल लाया गया, उसी रात वो कोमा में चली गई, क्योंकि उसकी बॉडी 85 परसेंट तक जल चुकी थी। और फिर 18 दिसंबर उन्नीस सौ बानवे को Suzanne की मौत हो गई। इसके बाद जिन छह लोगों को पुलिस ने अरेस्ट किया, उन्हें सबूत के साथ कोर्ट में पेश किया गया और कोर्ट में जाते ही इन लोगों ने एक दूसरे पर आरोप लगाना शुरू कर दिए कि मैंने नहीं बल्कि इन लोगों ने Suzanne को मारा है। और कोर्ट ने भी इस case की गंभीरता को देखते हुए महज नौ घंटे में सभी आरोपियों को दोषी मानते हुए सजा सुना दी, जिसमें क्लिफर्ड को 15 साल, जेफरी को 12 साल और एंथोनी को 18 साल की सजा सुनाई गई। तो वहीं ग्लीन, बर्नाडेट और जिनको उम्र कैद की सजा सुनाई गई, वो भी गैर जमानती। जांच में ये पता चला कि इस सारे कांड में इन सब की लीडर बर्नाडेट थी, जिन्होंने एक भोली भाली लड़की को मौत के घाट उतार दिया। तो फिर मिलते हैं नेक्स्ट एपिसोड में। Good bye.